नमस्कार, स्वागत है आपका स्टेट न्यूज बुलेटिन में। चलिए पहले नजर डाल लेते हैं अब तक की सुर्खियों पर। ब्रिक्स देशों का बारहवां शिखर सम्मेलन आज, पुतिन के निमंत्रण पर शामिल होंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। दिल्ली को दहलाने की साजिश नाकाम, जैश ए मोहम्मद के दो आतंकी गिरफ्तार। भंवरलाल मेघवाल के निधन पर कांग्रेस पार्टी में शोक की लहर, सीएम गहलोत ने जताया दुख। अब खबरें विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज होने वाले ब्रिक्स देशों के शिखर सम्मेलन में शामिल होंगे। इस वर्ष सम्मेलन की मेजबानी रूस कर रहा है। सम्मेलन में आतंकवाद, व्यापार, स्वास्थ्य, ऊर्जा और कोरोना जैसे मुद्दों पर चर्चा की जाएगी। ब्रिक्स देशों का यह सम्मेलन ऐसे समय हो रहा है जब इसके दो प्रमुख सदस्य देशों भारत और चीन के बीच पूर्वी लद्दाख में सीमा पर छह महीने पहले हुई एक हिंसक झड़प के बाद अभी भी गतिरोध बरकरार है। विदेश मंत्रालय ने एक बयान में कहा है कि राष्ट्रपति पुतिन के निमंत्रण पर प्रधानमंत्री मोदी रूस की मेजबानी में हो रहे ब्रिक्स देशों के बारहवें शिखर सम्मेलन में शामिल होंगे। आपको बता दें कि भारत 2021 में होने वाले तेरहवें ब्रिक्स देशों के शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। इससे पहले भारत ने 2012 और 2016 में ब्रिक्स देशों के शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता की है। देश की राजधानी नई दिल्ली में जैश ए मोहम्मद के दो आतंकवादियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। जानकारी के मुताबिक ये दोनों आतंकवादी दिल्ली को दहलाने की साजिश में जुटे थे। दिल्ली को दहलाने की बड़ी साजिश को दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने नाकाम कर दिया है। जानकारी के मुताबिक जैश ए मोहम्मद के दो आतंकियों को सोमवार की रात गिरफ्तार किया गया। पुलिस सूत्रों के मुताबिक दोनों आतंकी दिल्ली में बड़ी साजिश को अंजाम देने की फिराक में थे। सोमवार की रात जैश के ये दोनों आतंकवादी गिरफ्तार हुए। इनके पास से हथियार भी बरामद किए गए। इन दोनों आतंकवादियों की पहचान अब्दुल लतीफ और मोहम्मद अशरफ खटाना के रूप में हुई है, जो जम्मू कश्मीर के बारामूला और ख्वाड़ा के रहने वाले हैं। कद्दावर कांग्रेस नेता मास्टर भंवरलाल मेघवाल का सोमवार को गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में निधन हो गया। मेघवाल के निधन पर कांग्रेस पार्टी में शोक की लहर छाई है, तो वहीं मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ट्वीट कर शोक जताया। राजस्थान कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और कैबिनेट मंत्री रहे मास्टर भंवरलाल मेघवाल मेदांता अस्पताल में छह महीने से इलाज में थे। उनके सम्मान में मंगलवार को राष्ट्रीय ध्वज आधा झुका रहेगा, तो वहीं सभी राजकीय कार्यालयों में 17 नवंबर को अवकाश रहेगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ट्वीट करते हुए कहा कि हम दोनों साल 1980 से साथ थे। भगवान उनकी आत्मा को शांति दे और उनके परिवार को इस मुश्किल समय से निकलने की हिम्मत दे। राजस्थान कांग्रेस प्रभारी अजय माकन ने पार्टी के लिए इसे एक बड़ी क्षति बताया है, तो वहीं कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा कि उन्होंने अपना राजनीतिक गुरु खो दिया है।
गोविंदगढ़ पुलिस की अनूठी पहल सामने आई है। भाईदूज के उपलक्ष्य में शहीद प्रतिमा को रक्षा सूत्र बांधे गए, साथ ही शहीद वीरांगनाओं को शोल ओढ़ाकर सम्मान किया गया। गोविंदगढ़ थाना इलाके के डोला कबास निवासी शहीद रामकरण मीणा और संगोद खुर्द निवासी शहीद राजूराम सामोता की प्रतिमा पर सोमवार को गोविंदगढ़ थाना प्रभारी और पुलिसकर्मियों ने भाईदूज के अवसर पर रक्षा सूत्र बांधे। साथ ही शहीद रामकरण गुर्जर की वीरांगना विमला देवी और शहीद राजूराम सामोता की वीरांगना सुमित्रा देवी को शॉल ओढ़ाकर और माला पहनाकर सम्मानित किया गया। पुलिसकर्मियों और ग्रामीणों ने शहीद स्मारकों पर दीपक भी जलाए। बानसूर क्षेत्र के गांव खोहरी में बालाजी क्लब के नेतृत्व में प्रथम कबड्डी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें 16 टीमों ने हिस्सा लिया था। अलवर के बानसूर के गांव खोहरी में हुई प्रतियोगिता में Balaji sports and educational welfare team प्रथम स्थान पर रही। आपको बता दें कि इस प्रतियोगिता में 16 टीमों ने हिस्सा लिया था। प्रथम स्थान पर रही टीम को आयोजकों द्वारा स्मृति चिन्ह और इक्यावन सौ रुपए भेंट कर सम्मानित किया गया। गंगानगर के शिवपुरा कस्बे में एक ट्रक और थार जीप की टक्कर हो गई। इस हादसे में एक जने की मौत हो गई। वह ये घटना नेशनल हाईवे संख्या बासठ पर संघर के बस स्टैंड के पास हुई। सोमवार दोपहर करीब चार बजे एक ट्रोले और थार जीप के बीच भिड़ंत हो गई। ये भिड़ंत इतनी भयानक थी कि जीप के परखच्चे उड़ गए और जीप में सवार 55 वर्षीय रावताराम पोटलिया की मौके पर ही मौत हो गई। मिली जानकारी के अनुसार रावताराम पोटलिया गंगानगर से जीप में गेहूं का बीज और डीजल का ड्रम लेकर एक सौ छियानवे हेड की तरफ जा रहे थे। संगर बस स्टैंड के समीप सूरतगढ़ से गंगानगर की तरफ जा रहे ट्रोलों ने ओवरटेक करते हुए जीप को टक्कर मारी। ये टक्कर इतनी भीषण रही कि जीप पूरी तरह पिचक गई और जीप चालक जीप में ही फंस गया। फंसे रहने से उसकी मौके पर ही मौत हो गई। राहगीरों की सूचना पर सदर थाना से हवलदार राजेंद्र मय जाप्ता के साथ मौके पर पहुंचे और मृतक के शव को सूरतगढ़ राजकीय चिकित्सालय की मोर्चरी में रखवाया है। बड़ियाणा के ग्राम पंचायत इंदिरा नगर में चोरों ने पटरौदा ग्रामीण में एक विद्युत व्यवस्था चोरी की। ट्रांसफार्मर चोरी होने के बाद क्षेत्र में करीब सात दिनों से बिजली आपूर्ति ठप पड़ी है। वहीं युवा समाजसेवी जसवंत सिंह ने नया ट्रांसफार्मर लगवाने की मांग की है। देवी सिंह और अन्य ग्रामवासियों का कहना है कि विद्युत आपूर्ति सुचारू न होने से लोगों को समस्या का सामना करना पड़ रहा है। उन्होंने नया ट्रांसफार्मर रखने की मांग भी की है। ग्रामीणों ने बताया कि थाने में ट्रांसफार्मर चोरी होने की तहरीर दी गई, लेकिन थानेदार द्वारा कोई कार्रवाई नहीं हुई। ग्रामवासियों के मुताबिक पुलिस की नाकामी की वजह से ही चोरी हो रही है। विद्युत विभाग की ओर से पुलिस को इसकी जानकारी है। इस संबंध में कई बार शिकायत भी की जा चुकी है, लेकिन चोरी पर रोक नहीं लग रही। इससे पुलिस की कार्यक्षमता और भूमिका पर सवाल खड़े हो रहे हैं।
पदरोड़ा सामाजिक कार्यकर्ता होने के नाते आज सात दिन हो गए हैं कि बलवंत सिंह की ढाणी पदरोड़ा से दो ट्रांसमीटर चोरी हुआ है। मैंने पुलिस प्रशासन एवं बिजली विभाग को भी सूचना दे दी, फिर भी अभी तक हमारी कोई ना तो कार्रवाई हुई, न ही कोई सुनवाई हुई। बिजली विभाग को भी सूचना दे दी कि हमारे यहाँ से रात्रि में दो बिजली ट्रांसमीटर चोरी हो गए हैं, फिर भी अभी तक ना तो ट्रांसमीटर लगा है ना कोई कार्रवाई। अभी तक तो पुलिस प्रशासन मौके पर भी नहीं आया है। तो मैं पुलिस प्रशासन से भी निवेदन करूंगा कि आपको मौके पर आना चाहिए, मौका पड़ताल करना चाहिए और बिजली विभाग के कर्मचारियों और अधिकारियों को भी मैंने जयन साहब और अयन साहब को भी मैंने सूचना दे दी थी कि ट्रांसमीटर चोरी हो गया, इनको दीपावली का दिन है, हर घर में रोशनी होनी चाहिए। अभी तक तो कोई ना हमारी सुनवाई, हाँ ठीक है हो जाएगा हो जाएगा। दीपावली के दिन भी उस घर में अंधेरा रहा। आज तक सात से आठ दिन हो गए हैं, ना तो कोई कार्रवाई ना कोई वहां पर ट्रांसमीटर लगवाया। मैं निवेदन करूंगा थाना प्रभारी से भी कि आप उनकी सख्त कार्रवाई करें और जल्दी से जल्दी उनका उनके घर में रोशनी लाए।
सोनाणा जूनीधाम खेतलाजी मंदिर प्रांगण में नाडौल और देसुरी भाजपा मंडल के भाजपा पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं के बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में आगामी चुनाव को लेकर चर्चा की गई। बैठक देसुरी और नाडौल मंडल अध्यक्ष और पूर्व अध्यक्ष व वरिष्ठ पदाधिकारी के नेतृत्व में आयोजित हुई। बैठक में आने वाले पंचायत समिति और जिला परिषद सदस्यों के चुनावों को लेकर चर्चा हुई। पार्टी को मजबूत और संगठित करने और केंद्र सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं को आमजन तक पहुंचाने को लेकर चर्चा की गई। इसे लेकर पदाधिकारियों ने कार्यकर्ताओं को जानकारी दी। इस अवसर पर देसुरी मंडल अध्यक्ष और सैकड़ों कार्यकर्ता मौजूद रहे। फिलहाल स्टेट न्यूज बुलेटिन में इतना ही। देश की तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहिए DPK NEWS के साथ। नमस्कार।